अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, I hope आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम इंग्लिश ग्रामर में वर्ब के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। Today our topic is verbs. पहले हम इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं। Verbs, a verb is a word that shows action. Verb हमें एक्शन के बारे में बोलता है, ठीक है। A verb tells us about the action. For example, jumping girl, मतलब गर्ल क्या कर रही है, जंप कर रही है, ठीक है, वो उछल रही है। तो इसमें क्या है action? Very good, jumping. Second one is the baby sleeps, ठीक है, बेबी क्या कर रहा है, सो रहा है। तो इसमें एक्शन कौन है? स्लीप्स, यानी बेबी सो रहा है। Third one is a man eats a burger, ठीक है, आदमी क्या खा रहा है, बर्गर खा रहा है। तो ईट्स यहाँ पर क्या है, एक्शन, ठीक है। तो इन तीन एग्जाम्पल्स में क्या था वर्ब? फर्स्ट वन में जंपिंग, यह हमें एक्शन बोल रहा है, लड़की क्या कर रही है। सेकंड वन में बेबी, बेबी स्लीप्स, यानी बेबी सो रहा है। और third one is a man eats, यानी वो आदमी खा रहा है, ठीक है स्टूडेंट। फॉर एग्जाम्पल ईट यानी खाना भी एक्शन है, ड्रिंक अगर हम पीते हैं वो भी एक्शन है, रीड अगर हम पढ़ रहे हैं तो वो भी एक्शन है। सी अहमद जंप्स, अहमद क्या कर रहा है, जंप कर रहा है, ठीक है। जंप्स हमें बता रहा है अहमद की एक्शन, ठीक है student. So here jumps is a verb, ठीक है। Second one is he plays, ठीक है, ठीक है, ये बच्चा क्या कर रहा है, बच्चा खेल रहा है। Plays here is verb because it tells us about the action. He reads, ये क्या कर रहा है, ये बच्चा क्या कर रहा है, ये पढ़ रहा है। तो रीड्स यहाँ पे क्या है, वर्ब है, because it tells us about the action कि ये बच्चा क्या कर रहा है, कि ये बच्चा पढ़ रहा है। Here are some more example students. First one is I drink a glass of milk twice a day. मैं दिन में दो बार दूध का ग्लास पीती हूँ। तो इधर एक्शन क्या है, यानी ड्रिंक, पीना। I play the piano every day. मैं हर दिन पियानो के साथ खेलती हूँ। तो इसमें एक्शन क्या है, प्ले यानी खेलना। I like to eat ice cream. मुझे आइसक्रीम खाना पसंद है। इसमें दो वर्ब्स हैं, लाइक और ईट भी, इसको पसंद और खाना, ठीक है, दोनों इधर क्या है, एक्शंस है।
I eat ice cream every day, मुझे हर दिन आइसक्रीम खाना पसंद है। तो इसमें एक्शन क्या है? ईट यानी खाना। I write poetry every day, मैं हर दिन पोएट्री लिखती हूँ। तो इसमें एक्शन क्या है? राइट यानी लिखना। I love to dance, मुझे डांस पसंद है, ठीक है, मुझे नाचना पसंद है। तो इसमें एक्शन क्या है? डांस है, ठीक है students. She is singing a beautiful song, ठीक है, वो लड़की बहुत ही अच्छा गाना गा रही है। They are playing with a disc, ठीक है, वो किसके साथ खेल रहे हैं? डिस्क के साथ खेल रहे हैं। सो हियर वर्ब क्या है? प्लेइंग, क्योंकि ये हमें एक्शन के बारे में बोल रहा है, ठीक है ना स्टूडेंट्स। आई होप इस एग्जाम्पल से आपको एक्शंस के बारे में समझ आया होगा। जो भी इस एग्जाम्पल में ब्लू से मार्क किए गए हैं ना वर्ड्स, वो सब क्या है? वो Verbs है, ठीक है स्टूडेंट्स, क्योंकि ये सब एक्शन के बारे में बोल रहे हैं, ठीक है। सेंटेंस में ये ज़रूरी नहीं है कि खाली एक ही वर्ब हो, मतलब एक ही एक्शन हो। सेंटेंस में कभी एक या एक से ज़्यादा Verbs भी होते हैं, ठीक है। A sentence can have one or more than one verb in it, ठीक है, एक या एक से ज़्यादा वर्ब भी हो सकते हैं। For example, we should wash our hands before eating, हमें अपने हाथों को धोना चाहिए खाना खाने से पहले। तो इसमें क्या एक्शन है? वॉश यानी धोना और ईटिंग खाना, ठीक है। तो सेंटेंस में आप कितने Verbs आए? दो Verbs आए, ठीक है ना स्टूडेंट्स। या कभी दो से ज़्यादा भी Verbs यूज़ हो सकते हैं सेंटेंस में। A sentence can have one or more than one verbs in it, ठीक है, एक या एक से ज़्यादा भी वर्ब हो सकते हैं एक सेंटेंस में। For example, I like to dance and sing, मुझे नाचना और गाना पसंद है, ठीक है। इसमें कितने एक्शंस है? लाइक पसंद, डांस नाचना एंड सिंग यानी गाना, ठीक है। तो इसमें कितने एक्शंस आए? तीन, लाइक, डांस और सिंग। सो ये तीनों क्या है? Verbs है, ठीक है। My dear students, you have to remember this, आपको ये याद रखना है कि सेंटेंस में कभी एक या एक से ज़्यादा भी Verbs हो सकते हैं, ठीक है, यानी एक्शंस हो सकते हैं। आई होप सब स्टूडेंट्स को Verbs अच्छे से समझ में आया होगा। That's all for today. अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।